जय हिंद साथियों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल ALI Vacancy Adda में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अग्निवीर आर्मी भर्ती में मेडिकल टेस्ट के बारे में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपके बॉडी में कौन-कौन से वे पार्ट हैं जिनका अग्निवीर आर्मी भर्ती में टेस्ट होगा या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और बात करते हैं एक एक अंग के बारे में। सबसे पहले तो बात है दोस्तों आपकी हाइट की। सबसे पहले आप लोग की मेडिकल के दौरान भी आपकी एक बार से हाइट नाप ली जाएगी, जो कि आपका माप के अनुसार ऊपर रहेगा तो चलेगा, कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट है दोस्तों चेस्ट, अर्थात सीना। सीना में दोस्तों आपकी सीना थोड़ा कम भी रहता है तो चलता है, ठीक है। उसमें बस पाँच सेमी का फुलाव होना चाहिए, ताकि ये पता चलता है कि इंसान स्वस्थ है। आपके फुलाव से ये जाहिर होता है दोस्तों। तो आपको सांसें खींच के अच्छे तरह से चेस्ट को फुलाना है, ताकि पाँच सेमी से ज़्यादा ही आपका फुलाव हो सके। बस सीने में यही नापा जाता है। अब है दोस्तों वजन, वेट। तो वजन दोस्तों आपका कम से कम पचास के जी होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए। अर्थात आप जाएं तो वहाँ पे थोड़ा खाना पीना खा के जाएं अच्छे से, ताकि वज़न आपका कम से कम तो पचास के जी होना ही चाहिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट है टैटू। तो टैटू दोस्तों अगर आपका कोई फालतू टैटू रहता है जिसका कोई मतलब नहीं रहता है, तो वैसे टैटू के लिए आपको रेफ़र कर दिया जाता है। अर्थात अगर कोई वैसा टैटू है जैसा धार्मिक है, तो जो देखने में समझ में आता है उसको पास कर दिया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट है नौकने। इसमें आपको बिल्कुल भी सीधा खड़ा होना है, ठीक है। और आपके पैरों के बीच में इसमें गैप चेक किया जाता है, दोनों पाँव के बीच में। देखिए मैं आपको इमेज के सहायता से समझाने की कोशिश करूंगा। ये देखिए मैं फर्स्ट में दिखाता हूँ, इसमें देखिए पाँव पूरा टच हो रहा है बीच में, ठीक है, घुटना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए आपका भी। और ये देखिए जो सेकंड है इसमें देखिए थोड़ा सा गैप रह रहा है, तो ऐसा गैप आप में होना चाहिए, ठीक है। और ये थर्ड वाले में देखिए पूरा ही गैप है, तो ऐसे भी नहीं होना चाहिए। ये जो सेकंड वाला इमेज देख रहे हैं आप लोग, वैसा आपका होना चाहिए, ठीक है। नौकने अगर आप लोग का ज़्यादा गैप है या गैप नहीं है तो दोस्तों इसके लिए बहुत सारे एक्सरसाइज हैं, उनको करके आप आर्मी ज्वाइन कर सकते हैं। ये नहीं सोचना कि आप नहीं कर सकते, एक्सरसाइज करके आप ये अपना नौकरी ठीक कर सकते हैं।
अब नेक्स्ट है दोस्तों फ्लैट फुट। फ्लैट फुट में आपका क्या होता है कि आपको आपके पैर को पानी की सहायता से भिंगा के फर्श पे चलवाया जाता है, ठीक है, जिसमें आपके बीच में पाँव में ये थोड़ा गैप होना चाहिए, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ मैं इमेज से समझा रहा हूँ, ये देखिए फर्स्ट वाले कुछ ज़्यादा ही गैप है, ठीक है, और ये सेकेंड वाले में देखिए नॉर्मली गैप हो रहा है, ठीक है। जबकि वही हम थर्ड की बात करें दोस्तों तो थर्ड में देख रहे हैं पूरा ही गैप ही हो जा रहा है, तो वैसा नहीं होना चाहिए, आपको सेकंड वाले जैसा होना चाहिए, ठीक है, फ्लैट फुट। अब नेक्स्ट देखा जाता है दोस्तों कहीं आपके पैर में, हाथ में कहीं कोई सूजन तो नहीं है, जैसे कहीं नस निकल जाता है या कोई चोट का सूजन होता है तो उस पर भी आपको बाहर किया जा सकता है अगर वैसा कुछ खास रहे तो, ठीक है, नॉर्मली चलता है। अब बात करें दोस्तों नेक्स्ट है फिंगर। बहुत सारे लोग का क्या होता है दोस्तों कि एक दो उंगली कट जाती है, तो वैसे लोग भी नहीं आ सकते। और किसी किसी का पैर का फिंगर या हाथ की फिंगर कोई छोटी बड़ी होती है तो वैसे लोग को भी इसमें थोड़ा सामना करना पड़ सकता है डेंजर का, ठीक है। नॉर्मली हाथ पाँव होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों आई, आँख। आँखों को दोस्तों आपको पहला आँख में कई पॉइंट्स चेक होता था। पहला पॉइंट रहता है पेंसिल की सहायता से आपकी आँखों को घुमाया जाता है, अर्थात जिधर जिधर पेंसिल घुमाई जाएगी आपको आँख के जो ब्लैक कलर की है इसी को घुमाना है आपकी, ये नहीं कि पूरा गर्दन ही घुमा दे इधर उधर, लेफ्ट राइट जिधर पेंसिल जाए उधर आपको आँख ही घुमाना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपकी नज़र चेक होती है, अर्थात आपको साफ दिखाई देता है नहीं देता है, कितने दूर का दिखाई देता है, कितने पास का दिखाई देता है, एक नंबर बोर्ड लगा के आपसे पढ़वाया जाएगा। यहाँ पे आपको एक एक आंख बंद करा के भी पढ़वाया जा सकता है कि एक आंख से ये बताइए, दूसरे आंख से ये भी बताइए, ठीक है। तो आपका ये आंख में ये है। और तीसरा आंख का पॉइंट है कलर विजन का। कलर विजन ये होता है दोस्तों, जो जिनको भी कलर विजन हो जाता है इसका कोई इलाज नहीं है। ये कलर विजन आपको एक सर्कल रहेगा, उसमें बहुत सारे लाइनिंग खींचे रहेंगे या हो सकता है कोई नंबर लिखा हो, तो आपसे यहाँ पे पढ़वाया जाएगा। अगर आप नंबर पढ़ते जाते हैं तो आपसे एक दो में ही छोड़ दिया जाएगा, अगर आप फंसते हैं तो आपसे ज़्यादा पूछेगा और वो आपको फंसा ही देगा, ठीक है। तो जिनको रहेगा वो पास ही हो जाएंगे। अब बात करें नेक्स्ट नाक। नाक की दोस्तों नॉर्मली आपकी नाक की हड्डी चेक की जाती है, सही है, टूटी फूटी नहीं है, नॉर्मली है, ठीक है। कान, कान का दोस्तों कान की मशीन के द्वारा चेक किया जाता है, अर्थात आपके कान के सुनने की क्षमता सही है या नहीं है और कान का पर्दा सही है या नहीं है। कान दोस्तों आपको साफ़ सुथरा करा के ही जाना है, ठीक है। और मेडिकल से बहुत दिन पहले ही, एक से दो महीने पहले ही करा लीजिएगा, अर्थात अगर कान में कोई स्क्रैच हो तो वो मिट सके एक दो महीने में, ठीक है। अब दांत, दांत दोस्तों आपके सड़े नहीं होने चाहिए, कीड़े नहीं लगने चाहिए, पायरिया नहीं होना चाहिए, बदबू नहीं आना चाहिए कान आपके दांत से। और दांत किसी किसी का ऐसा हो तो होता है दोस्तों कि किसी का कुछ ज़्यादा ही निकला होता है और किसी का कुछ ज़्यादा धंसा ही होता है, तो वैसा भी नहीं होना चाहिए, नॉर्मली आपका दांत होना चाहिए, ठीक है। फिर बीपी चेक होती है दोस्तों, आपका बीपी नॉर्मली चेक होता है, नॉर्मल बीपी है या नहीं है, कि आपका बीपी ज़्यादा है कम है, ठीक। फिर उसके बाद हार्ट, आपके हार्ट की भी हार्ट बीट चेक होती है, कहीं तेज़ नहीं चल रहा है, कहीं ज़्यादा तो नहीं चल रहा है। हालांकि बात करें दोस्तों, वहाँ उस समय मेडिकल के दौरान में सबकी हार्ट बीट थोड़ा तेज़ ही चलती है, क्योंकि हम उस दौर से गुजर चुके हैं। वैसा होता है दोस्तों, थोड़ा तेज़ ही रहता है, वो लोग भी समझते हैं, उसमें ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं रहता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है आपका ब्लड। ब्लड में दोस्तों आपका ब्लड ग्रुप चेक हो जाता है, जिससे आपको पहचाना जा सके, आपका ब्लड ग्रुप भी नोट किया जाता है और कोई बीमारी तो नहीं है वो भी ब्लड से आपका जांच किया जा सकता है। फिर उसके बाद यूरिन टेस्ट हो जाता है। अब नेक्स्ट है हाथ। हाथ में दोस्तों ये चेक किया जाता है, बहुत सारे लोग का हाथ से काफ़ी पसीना छूटता रहता है, तो ये पसीना आपके लिए ख़तरनाक हो सकता है। आप उसका पहले से अगर कोई इलाज है तो करा सकते हैं, ठीक है। मेडिकल में वैसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट है अंडकोश। ये दोस्तों ये भी चेक किया जाता है, कहीं कोई बड़ा छोटा तो नहीं है, नॉर्मली होना चाहिए जैसे होता है आपका, ठीक है, आपको तो पता ही है। कभी-कभी क्या होता है, कोई बड़ा हो जाता है, दो में से एक बड़ा हो जाएगा एक छोटा हो जाता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको पहले से इलाज करा के आना है मेडिकल के दौरान, ठीक है। अगर इलाज कराए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप आ सकते हैं इलाज करा के। और लास्ट पॉइंट है दोस्तों पाइल्स। अगर आप किसी भी बंदे को बवासीर है तो उसका पहले से इलाज करा लें, ये ना कि आप मेडिकल में आए, मेडिकल में आने के बाद दोस्तों आपको अनफिट कर दिया जाएगा। अगर हाँ आप हालांकि पहले से करा चुके हैं, फिट हैं तो आ सकते हैं, उसमें आपको अनफिट नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।